नमस्कार, आप देख रहे हैं news world india, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। लखनऊ से इस वक्त की बड़ी जानकारी मिल रही है और बेहद अहम जानकारी है। दरअसल uttar pradesh में विधानमंडल का मानसून सत्र इस बार महिला सदस्यों के लिए यादगार होने जा रहा है। विधानसभा सत्र में एक बार फिर एक दिन सिर्फ महिलाओं के नाम होगा। दरअसल ये पहली बार है, 22 सितंबर वो तारीख है जब महिला विधायकों के लिए विशेष सत्र होने जा रहा है। सत्र में पहली बार है जब इस तरह की पहल की जा रही हो। 22 सितंबर को प्रश्नकाल के बाद सिर्फ महिला विधायकों को बोलने का मौका दिया जाएगा, उनकी बात पूरा सदन सुनेगा। इस दिन महिलाओं की शिक्षा, स्वास्थ्य, सुरक्षा, सामाजिक आर्थिक स्थिति के साथ ही लैंगिक भेदभाव और सरकार के प्रयास से आ रहे बदलावों पर भी सदन में चर्चा होगी। जाहिर है, जहां सत्ता पक्ष के विधायक केंद्रीय और राज्य की योजनाओं से महिलाओं को जो लाभ हो रहा है उस पर अपनी बात रख सकती हैं, तो वे विपक्ष की महिला विधायकों की नजर महिला सुरक्षा और महिलाओं के खिलाफ बढ़ते अपराध पर हो सकती है। पहली बार इस तरह का मौका होने की वजह से इसकी तैयारी की जा रही है। हालांकि इसका प्रारूप अभी सामने नहीं आया है, लेकिन इसमें महिला विधायकों को तय विषय पर बोलना होगा। इसी खबर पर ज्यादा अपडेट के लिए मेरे सहयोगी दानिश मेरे साथ लखनऊ से लाइव जुड़ गए हैं, उनका मैं रुख करूंगी। दानिश, पहला मौका है, पहली बार महिला विधायकों के लिए विशेष सत्र होने जा रहा है, क्या कुछ तैयारियां हैं इसको लेकर?
देखिए, मानसून सत्र चल रहा है और इस मानसून में कहीं न कहीं कुछ ऐसी चीज़ें भी हो रही हैं जो मानसून सत्र में भी कहीं न कहीं तापमान को बढ़ा रहे हैं। सबसे पहली बात, uttar pradesh सरकार में जिस तरीके से योगी आदित्यनाथ ने एक चीज़ जारी की है कि 22 सितंबर यानी कल महिलाओं के लिए विशेष सत्र होगा और महिलाओं के लिए बोलने का अधिकार होगा। हालांकि सदन में किसी की मनाही नहीं है, ऐसा नहीं है कि सदन में कोई बोल नहीं सकता है। सदन में महिला सांसद या महिला विधायक भी जो होती हैं वो भी बोलती हैं, लेकिन ये स्पेशली महिलाओं के लिए सदन रखा गया है कि महिलाएं अपनी बात रखेंगी, उनके जो मुद्दे होंगे, अपराध से लेकर के उनकी समस्याएं, उन सब मुद्दों को सदन में रखा जाएगा। इसके लिए uttar pradesh सरकार ने सभी को पत्र भेज दिया है और 22 सितंबर यानी कल महिलाओं के लिए स्पेशल इस बात का सदन रखा गया है। लेकिन सवाल यहाँ पर यह है कि uttar pradesh सरकार ने महिलाओं के लिए जो ये सत्र रखा है, ये काफी खुशखबरी महिलाओं के लिए uttar pradesh में है, लेकिन सदन से काम नहीं चलेगा। महिलाओं के लिए उनकी जो योजनाएं हैं उनको जमीनी स्तर पर लाना होगा। महिलाओं के लिए जो क्राइम स्तर की ग्राफिंग बढ़ रही है उनको गिराना होगा। और उत्तर प्रदेश में जो महिलाओं
बिल्कुल दानिश, और इसके अलावा ये भी जानकारी, ये भी अपडेट है कि जो विषय हैं वो पहले से ही बता दिए जाएंगे, उन्हीं मुद्दों पर चर्चा करनी होगी। अब विपक्ष जो है वो महिलाओं के खिलाफ जो बढ़ता अपराध है, जैसा विपक्ष हमेशा से आरोप लगाता आया है, वो उनके लिए मुद्दे हो सकते हैं। वहीं जो सत्ता पक्ष की विधायक हैं वो ये कहती हुई नजर आएंगी कि जो योजनाओं का लाभ है वो महिलाओं तक पहुंच रहा है। तो ऐसे में कौन कौन से मुद्दे हो सकते हैं जो विशेष तौर पर दिए जाएंगे, जिसको लेकर चर्चा होगी?
देखिए, विधानसभा में जो महिलाओं का सत्र जो कल होगा 22 सितंबर को, उस 22 सितंबर में देखने वाली ये चीज होगी कि सत्ता पक्ष के जो महिला विधायक हैं जो वो अपनी बात रखेंगे, अपनी सरकार का बखान करेंगे, अपनी योजनाओं का बखान करेंगे, लेकिन जो विपक्ष के महिला विधायक हैं वो अपनी बात रखेंगे और अपनी कमियां गिनाएंगे।
हम्म
जैसे कि uttar pradesh के अंदर महिलाओं में क्राइम का ग्राफ इस बार फिर बढ़ा है और अगर बात की जाए लखीमपुर की, तो अभी उसकी आंच अभी तक ठंडी नहीं हुई है।
हम्म
तो जाहिर है कि uttar pradesh में जिस तरीके से विपक्ष अपना मुद्दा रखेगा उस तरीके सत्ता पक्ष भी अपना बखान करेगा और इस बखान और कमियों के बीच में जो मुद्दे आएंगे वो कल सामने आएंगे।
हम्म हम्म
लेकिन uttar pradesh में एक बार फिर योगी सरकार ने महिलाओं के लिए जो योजना लागू की है, महिलाओं के लिए जो सत्र का जो स्पेशल गठन किया है और जो 22 सितंबर की जो कल के दिन है वो शायद महिलाओं के लिए ऐतिहासिक होगा, क्योंकि मुझे लगता है कि शायद
हम्म बिल्कुल, और ये यूपी के इतिहास में ऐतिहासिक तारीख होने जा रही है, क्योंकि महिलाओं के लिए ऐसा विशेष सत्र शायद इससे पहले नहीं बुलाया गया। दानिश, मैं जल्द आपका रुख करूंगी, आप बने रहिए मेरे साथ। तो ये यूपी विधानसभा इतिहास रचने की तैयारी कर रही है, जिसमें महिलाओं के लिए विशेष सत्र बुलाने की पूरी तैयारी यहाँ पर कर ली गई है। चलिए आगे बढ़ते हुए रुख करेंगे एक और बड़ी खबर का। uttar pradesh में मदरसों के सर्वे के बाद योगी आदित्यनाथ की सरकार ने वक्फ संपत्तियों की जांच का आदेश दे दिया है। इसके लिए शासन आदेश जारी कर दिया गया है। सभी मंडल कमिश्नर और जिलाधिकारियों को पत्र भेजा गया है। यूपी वक्फ बोर्ड की संपत्ति की एक महीने में जांच करने का आदेश दिया गया। दरअसल नियमों की अनदेखी कर सामान्य संपत्तियों को वक्फ संपत्ति के तौर पर दर्ज और वक्फ संपत्तियों पर अवैध कब्जे के आरोप लगते रहे हैं। सरकार ने पहले ही मदरसों का सर्वे शुरू कराया है और अक्टूबर मध्य तक इस पर रिपोर्ट भी मांगी है। तो ये तमाम चीजें सामने आ रही हैं। वक्फ संपत्ति को लेकर एक बड़ा फैसला यहाँ योगी सरकार ने लिया है। इसी खबर पर ज्यादा अपडेट के लिए मेरे सहयोगी दानिश लगातार मेरे साथ बने हुए हैं लखनऊ से। दानिश, योगी सरकार ने एक और बड़ा फैसला किया। पहले जो मदरसों का सर्वे है वो तो जारी है, इसके अलावा वक्फ बोर्ड की जो संपत्ति है उसको लेकर भी एक रिपोर्ट पेश करने के शासनादेश यहाँ पर दर्ज कर लिए गए हैं। और बताया भी जा रहा है कि कई ऐसी वक्फ संपत्ति है जो कि अवैध तरीके से अर्जित की गई है।
देखिए, uttar pradesh का सर्वे के बाद ये दूसरा सर्वे है। ये कह सकते हैं कि मदरसों के बाद अब सरकार वक्फ बोर्ड पर कोई सर्वे कराएगी। इससे कहीं ना कहीं हलचल सी मच गई है, खलबली मच गई है, क्योंकि इस बात पर राजनीति होनी है, जाहिर है, क्योंकि ये संपत्तियों से जुड़ा मामला है।
हम्म
और जब संपत्तियों से जुड़ा मामले को लेकर के जब सरकार कभी भी कोई आदेश करती है तो विपक्ष हो या पक्ष हो, जो भी इसमें संलिप्त होता है उनमें सबसे ज्यादा खलबली मचती है।
हम्म
योगी सरकार ने जब मदरसों के सर्वे कराए गए तो इसमें कहीं ना कहीं उन लोगों के लिए भला है जो वहां पर बच्चे पढ़ने वाले हैं, वो हाई प्रोफाइल में होंगे, यानी हाई एजुकेटेड होंगे और मदरसों की जो व्यवस्था है उनको सुधार किया जाएगा।
हम्म
ये सही बात है कि ज्यादातर मदरसे सरकारी सहायता प्राप्त नहीं है, लेकिन जो सहायता प्राप्त सरकारी मदरसे हैं उन पर अगर बात की जाए तो उन पर भी कोई अब तक सुधार नहीं हो पाया है।
हम्म
अब दूसरी बात आती है वक्फ बोर्ड की। वक्फ बोर्ड की आड़ में जो खेल खेले जाते हैं वो अपनी होती है संपत्तियों का खेल, यानी कि कारोबार का खेल, लेन देन का खेल। इन चीजों को लेकर के भी योगी सरकार ने हाई अलर्ट करके इस सरकार में सर्वे का आदेश जारी कर दिया है। तो जाहिर सी बात है कि सर्वे के जो आदेश जारी किए गए हैं उसमें कुछ संपत्तियां ऐसी भी निकलेगी जिन लोगों ने अपने निजी कब्जे में लिया हुआ है, जैसे कि अपने अक्सर देखा जाता है कि जो वक्फ की संपत्ति है कोई भूमाफिया उस पर कब्जा कर लेता है या वक्फ के ही लोग मिले जुले चल के उस पर कब्जा कर लेते हैं और अपने निजी काम में उसको उपयोग करते हैं।
हम्म हम्म
इसकी शिकायतें भी लगातार पिछली सरकार की बात की जाए या uttar pradesh सरकार की समाजवादी पार्टी की बात की जाए या मायावती की सरकार की बात की जाए, तब से लेकर के आज तक वक्फ की संपत्तियों पर सुधार नहीं हो पाया।
हम्म दानिश, और कौन कौन से जिले ऐसे हैं जो जिनकी फहरिस्त में जो टॉप पर नाम है वो दर्ज हैं, जैसे कि सहारनपुर हो गया या रामपुर हो गया, बरेली हो गया, ये नाम सबसे ज़्यादा हाईलाइट हो रहे हैं कि यहाँ पर अवैध तरीके से वक्फ बोर्ड की जो संपत्ति है वो अर्जित की गई है और कई ऐसे मंदिर हैं जो तोड़े गए हैं जिसके बाद ये संपत्ति अर्जित की गई।
नहीं देखिए, सहारनपुर में तो जो मामला है वो अवैध संपत्ति से जुड़ा है, वो मंदिरों का मामला है, उसको लेकर के ये गठन कहना है सरकार का।
हम्म
लेकिन जो असल हकीकत की बात की जाए तो पिछली सरकार में जैसे कि सीबीआई जांच हुई थी वक्फ की संपत्ति पर, अब तक उनके ऊपर कार्रवाई नहीं की गई।
हम्म
अब इस बार फिर जो सरकार ने, योगी सरकार ने जो फैसला किया सर्वे कराने का, ये फैसला तो सही है, इस फैसले से कहीं ना कहीं तो हड़कंप मचेगा ही।
हम्म
लेकिन जो अब आसिम वकार के बयान को लीजिए, आसिम वकार ने भी सरकार पर निशाना साधा है कि सर्वे कराना अच्छी बात है, लेकिन कार्रवाई कब कराएंगे, कार्रवाई भी होनी चाहिए, ये भी एक सवाल है।
हम्म हम्म बिल्कुल।
सहारनपुर की बात की जाए या बरेली की बात की जाए या मुरादाबाद की बात की जाए या लखनऊ की बात की जाए, कहीं भी बात की जाए, सर्वे में इस चीज को समझना होगा सरकार को कि केवल सर्वे कराने से काम नहीं चलेगा। सर्वे कराने के साथ साथ उनको इसकी जांच निष्पक्ष व ईमानदारी से करानी पड़ेगी कि वक्फ बोर्ड की संपत्तियों पर आखिर कब्जा किस भूमाफिया का है, क्या वो वक्फ के मिले हुए लोग हैं या वक्फ के अंदर के लोग हैं जो अपने निजी संपत्ति में उपयोग कर रहे हैं।
हम्म हम्म
अक्सर ये देखा जाता है कि मुस्लिमों की हालत आज भी वैसे ही बदहाल है, उनमें सुधार नहीं हो पाया है।
हम्म हम्म
लेकिन वक्फ की संपत्तियों की बात की जाए तो वक्फ की संपत्तियां बहुत ज्यादा है।
हम्म
तीसरे नंबर पर जो है भारत में या uttar pradesh में तीसरे नंबर पर वक्फ की संपत्ति आती है, लेकिन मुस्लिमों की हालत आज भी बदहाल है।
हम्म
उनके पास ना तो रहने को घर है, ना पढ़ाई के लिए उनके पास कोई साधन है, संसाधन है।
हम्म
होता क्या है कि इन चीजों के नाम पर राजनीति होती है। सरकार ने अगर ये फैसला किया है तो ये महत्वपूर्ण फैसला है, इस फैसले का स्वागत करना चाहिए, क्योंकि इस फैसले से एक बात तो साफ हो जाएगी।
बिल्कुल, और कहीं ना कहीं इससे साफ हो जाएगा कि कितने ऐसी बोर्ड हैं जो गलत तरीके से संपत्ति अर्जित करते हैं, जो लाभ मिलना चाहिए उन लोगों तक लाभ नहीं पहुंच पाता है, उनके खुद के जो पूरी तरह से अगर हम कहें कि खजाने जो हैं वो भरते रहते हैं। दानिश, आप मेरे साथ बने रहिए, मैं जल्द आपका रुख करूंगी। तो योगी सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। आपको बता दें कि पहले मदरसों का सर्वे और अब जो मांग उठी थी कि सर्वे होने से कुछ नहीं होगा, जो वक्फ बोर्ड की संपत्ति है उस पर कार्रवाई होनी जरूरी है, इसको लेकर जांच के आदेश दे दिए गए हैं। अक्टूबर में जो रिपोर्ट है वो पूरी तैयार करके प्रशासन को, शासनादेश को देनी होगी। और साथ ही साथ इस पर यह भी कहा जा रहा है कि जो भी दोषी होगा वो सख्त एक्शन लिया जाएगा, किसी को बख्शा नहीं जाएगा। एक और बड़ी खबर का रुख करेंगे।
मशहूर कॉमेडियन राजू श्रीवास्तव के निधन पर डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक ने शोक व्यक्त किया है। राजू श्रीवास्तव बहुत अच्छे अभिनेता और हास्य कलाकार थे, डिप्टी सीएम कहते हुए नजर आए। राजू ने अभी कभी अपने स्टेज शो और किरदार में गांव की भाषा को नहीं भुलाया है। जहां जहां हिंदी है वहां वहां राजू श्रीवास्तव का नाम रहेगा, डिप्टी सीएम कहते हुए नजर आए। आपको बता दें कि 42 दिनों से राजू श्रीवास्तव का इलाज चल रहा था और आखिरकार आज उन्होंने अंतिम सांस ली है। तो योगी आदित्यनाथ ने ट्वीट किया है और इसको लेकर डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक ने एक शोक संवेदना व्यक्त की है, वो भी आपको सुनवाते हैं।
से हम सब बहुत ही दुखी हैं, हतप्रभ हैं। जब सदन में इस बात की सूचना मिली तो समस्त विधायकों में शोक की लहर छा गई। बहुत अच्छे अभिनेता थे, हास्य कलाकार थे। उन्होंने कभी भी अपने वीडियोज में और स्टेज शो में गांव गंवई भाषा को नहीं भूला। हमेशा उन्नाव, कानपुर, लखनऊ प्रदेश की बात को करते थे। जहाँ जहाँ हिंदी है वहाँ वहाँ राजू श्रीवास्तव जी का नाम रहेगा। मैं ईश्वर से प्रार्थना करता हूँ उन्हें अपने श्री चरणों में स्थान दें और परिवार को, उनके अनुयायियों को, उनके समर्थकों को और जो उनको सुनने वाले, उनके चाहने वाले हैं, उनको इतनी ताकत वो असहनीय पीड़ा को सह सके।
मेरे सहयोगी दानिश लगातार मेरे साथ बने हुए हैं। दानिश का रुख करेंगे। दानिश, मशहूर कॉमेडियन राजू श्रीवास्तव का निधन आज हुआ है। 42 दिनों से जिंदगी और मौत की जंग वो लड़ रहे थे। शोक की लहर जो है वो लगातार देखी जा रही है। इसके अलावा हम देख रहे हैं कि योगी आदित्यनाथ ने भी शोक संवेदना व्यक्त की है, डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक ने भी शोक संवेदना व्यक्त की है। इसके अलावा तमाम जो बड़ी हस्तियां हैं वो शोक संवेदना व्यक्त कर रही हैं। साथ ही साथ कह रहे हैं कि वो हिंदी से जुड़े हुए थे, गाँव से जुड़े हुए थे, वो कभी नहीं भूले, चाहे भले वो कितने अर्श पर पहुंच गए हों, लेकिन उन्होंने अपनी भाषा का, जो ग्रामीण भाषा थी, और हिंदी का साथ कभी नहीं छोड़ा था। यूपी से ही हैं, कानपुर में उनका जन्म हुआ, कानपुर से वो जुड़े हुए हैं और यहाँ से वो शुरुआत करते हैं एक सफ़र की, मुंबई जाते हैं, वहाँ पर कॉमेडी का हिस्सा बनते हैं, मिमिक्री करते हैं बड़ी हस्तियों की, कई फिल्मों में भी अभिनय किया है। फिलहाल किस तरह की तस्वीरें दिखाई दे रही हैं, क्योंकि लखनऊ में भी हम देख पा रहे हैं कि लोगों की आंखें जो हैं वो नम हैं।
देखिए, राजू श्रीवास्तव के बारे में केवल इतना ही है, हंसना हंसाना और फिर रुला के चला जाना। मशहूर कॉमेडियन है और कानपुर के रहने वाले, अपने uttar pradesh की सरजमी से हैं और 42 दिन इनका इलाज चला और एम्स में इनका इलाज चला, उसके बाद आज इनकी डेथ हो गई है। तो जाहिर सी बात है कि हंसने वाला व्यक्ति, दूसरों को हंसाने वाला व्यक्ति जब चला जाता है तो इस बात का दुख होता है। हालांकि इस मामले पर uttar pradesh के अगर मुख्यमंत्री की बात की जाए उन्होंने शोक जताया है, प्रधानमंत्री की बात की जाए उन्होंने शोक जताया है, डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक ने भी गहरा दुख जताया। उन्होंने ये भी कहा है कि वो मेरे बहुत ही करीबी थे और उनसे मिलकर बड़ा अच्छा लगता था। हालांकि uttar pradesh में अगर बात की जाए तो यहाँ पर जो कानपुर में काफी ज्यादा शोक इस बात पर है क्योंकि वो वहाँ के निवासी थे।
बिल्कुल।
लोगों ने इस बात पर उनको गर्व महसूस होता था कि कानपुर के रहने वाले राजू श्रीवास्तव, मशहूर कॉमेडियन जो बॉम्बे से लेकर के पूरे India और वर्ल्ड में उनका एक नाम था। मशहूर राजू श्रीवास्तव जो कॉमेडियन थे, इनके बारे में ये भी कहा जाता है कि ये काफी हंसमुख थे और फिल्म उद्योग के इनको यहाँ का चेयरमैन भी बनाया गया था uttar pradesh के। आज उनकी डेथ हो जाना कहीं ना कहीं क्षति तो है ही, लेकिन एक बात तो साफ हो गई है कि हंसते हंसाते उसके बाद रुला के चले जाना कहीं ना कहीं राजू श्रीवास्तव की याद सभी देशवासियों को।
ठीक है दानिश, शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो यहाँ पर डिप्टी सीएम ब्रजेश पाठक ने शोक संवेदना व्यक्त की है। आपको बता दें कि राजू श्रीवास्तव मशहूर कॉमेडियन अब हमारे बीच नहीं रहे हैं। 42 दिन से वो अस्पताल में थे, जिंदगी और मौत की जंग लड़ रहे थे, लेकिन सभी को, देश को, दुनिया को हंसते हंसाते वो इस दुनिया को कहीं ना कहीं रुला गए हैं। हर कोई उन्हें अलविदा कह रहा है, शोक संवेदना व्यक्त कर रहा है। फिलहाल के लिए इतना ही। आप बने रहिए news world india के साथ।